मध्य प्रदेश का चिंदवाडा जिला इस वक्त सुर्खियों में हैं सुर्खियों की वज़ यहां पर एक या दो नहीं बलकि आठ लोगों की हत्या होगी हत्या करने वाला कोई और नहीं बलकि परिवार का ही सदिस्य था वह यह बता दे कि इस मामले में एक घायल बच्चा जो है जो इस पूरे हत्या कान के दर्मिया घायल हुआ था उसको अब इस्चार्ज कर दिया गया है पूरा मामला क्या है आपको विस्तार से इस रिपोर्ट में हम बताएंगे दर्शकों को बता दे कि मध्यप्रदेश का चिंदवारा जिला उस वक्त दहल गया जब एक ही परिवार में आठ लोगों की हत्या हो गई यह हत्या की थी दिनेश उर्फ भूरा ने जिसकी पिछले 21 तारीक को याने 21 मई को शादी हुई थी शादी के लगभग 6 दिन बाद भूरा ने आधी रात में अपने पूरे परिवार वालों की हत्या कर दी इतना ही नहीं अपनी माँ अपनी पत्नी अपने भाईया भावी और उनके तीन छोटे छोटे बच्चों की हत्या करने के बाद भूरा जो है वो अपने ताउ के घर की और बढ़ा और वहाँ पर जाकर उनके घर वालों को भी मारने की कोशिश में लगा था आपको बता दे कि इस दोरान वहाँ पर अपनी दादी के साथ 10 साल का एक बच्चा भी सो रहा था जिसके ओपर भूरा उर्फ दिनेश ने कुलहाडी से हमला किया लेकिन आपको बता दे कि बच्चे की चीख निकले जिसके बाद दादी जाक गई और इस पूरे हत्याकान को रोका गया वहीं आपको बता दे कि इस पूरे हाथसे में जहां एक तरफ दिनेश उर्फ भूरा की भी मृत्यू हो गई है वहीं नाकपूर इस बच्चे को भीजा गया था इलाज के लिए जहां पर बच्चे का इलाज जो है वो पूरा हो चुका है और अब उसको वापस छ जो कि नाकपूर में आने वाले समय में होगी वहां से लाज हो कर दे जो मत्तरे सासंकी मंसा है उसके साब से इलाज चीक से हुआ उसके बच्चा अज सुरच्छे थे पूरी तरीपी से उसमें जीवन के लिए उसको कोई खत्रा नहीं है परंतु फिर वी हम लोगों ने उसक अच्छे से रिपेर हो जाए जो उसको भाव हुआ है ठीक से उसका जुड़ जाएं जो उसकी हटिया वगरा में प्राबला है उसके कारण मैंने खुद ये निर्ने लिया डाक्टरों की कीम के साथ विचार वेमस करके उसको घर जाने से बजाए यहीं पर उसको रोगा इसल यहां एक तरफ चिंदवाडा को दहला दिया है वहीं सवाल यह उठ रहा है कि आखिर ऐसी क्या वज़र रही जो अपनी शादी के कुछ दिन बाद ही भूरा उर्फुदे नेशन ने अपने पूरे परिवार वालों की हत्या कर दी इस मामले में पुलिस फिलहाल जो है वो ज जांच की बात कर रही है जो भी अपडेट इस मामले में होगा वो एमपी तक आप तक लेकर आएगा खबर चिंदवाडा से आप तक पहुचाएए सहियोगी पवन कुमार शर्मानी मध्य प्रदेशुरी तमाम खबरों के बने रही हैं एमपी तक पिस साथ हुआ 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 है